dream11 में आप लोगों का एक बहुत बड़ा आज का मैच होने वाला है और ये पंद्रहवां मैच आप लोग को dream11 खेला जा रहा है। और जैसे कि मैं बता दूं, यहाँ पे बंगलोर वी एस लखनऊ के बीच मैच खेला जाएगा आज। और अभी समय हो रहा है आपको तीन बज के सैंतालीस मिनट और यह आप लोग को क्रिकेट जो खेला जाएगा यह साढ़े सात बजे पीएम से आप लोग को शुरुआत होगा। तो इसमें टीम कैसे लगाएं और टीम को किस तरह और कैसे बदलें और खिलाड़ी को कैसे चयन करें, यह आज का एक बहुत बड़ा टॉपिक बन चुका है। तो आप चाहते हैं education job update YouTube channel के माध्यम से यह सारा अपडेट आप लोग के बीच मिले, तो आप लोग बने रहिए और कैसे कैसे टीम लगाना है, कैसे कैसे टीम को बदलना है, देर न करें इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मैं बता दूँ, अभी आप लोग का समय यहाँ पे देख सकते हैं, सारा अपडेट आप लोग के बीच यहाँ पे दिया गया है। इसमें कुछ नहीं करेंगे, आप लोग को सिर्फ इस पर टच करेंगे और टच करने के बाद टीम लगाएंगे। तो देखते हैं, हम एक बार टच करते हैं, टच करते हैं क्या आता है। जैसे कि यहाँ पे हम देखिए टच किए, टच करने के बाद ऑप्शन क्या आता है। जैसे ही हम इसको टच किए तो मैं बता दूं यहाँ पे आप लोगों को बासठ करोड़, उसके बाद बीस करोड़, इन दोनों का ही आप लोग कहा जाए कि और ले सकते हैं, लेकिन बासठ करोड़ में आपको यहाँ पे उनसठ रुपया एंट्री देना पड़ेगा और बीस करोड़ में आप लोग देख सकते हैं उनचालीस रुपया एंट्री देना पड़ेगा। और ख़ास है आप लोग के बीच, मैं खाली आप लोग को दो ही सिंपल दे रहा हूँ, बाकी आप लोग अपने मन से और कर सकते हैं। इसमें किस तरह से टीम लगाना है, इसको कुछ नहीं करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए उनचालीस वाला ऑप्शन आ रहा है, उनचालीस, इस उनचालीस पे हम टच करते हैं और टीम लगाते हैं। तो यहाँ पे देखिए हम इन उनचालीस को टच किए, उनचालीस को टच करने के बाद यहाँ पे खिलाड़ी का चयन करना है, किन किन खिलाड़ियों को लेना है और क्या-क्या यहाँ पे करना है। तो इनको आप लोग ध्यान से देखिए और ध्यान से देखने के बाद सारा सिंबल आप लोग के बीच नज़र आ जाएगा कि किस किस खिलाड़ी को हम ले रहे हैं और किस को आप लोग को यहाँ पे चयन कर रहे हैं। जैसे हम उनचालीस रुपये वाला एंट्री पे टच किए तो यहाँ पे देखिए आपको आ रहा है विकेट कीपर, उसके बाद बैटर और ऑलराउंडर और बॉलर। तो सबसे पहले हमको क्या करना पड़ेगा, विकेट कीपर का चयन करना पड़ेगा। और विकेट कीपर का चयन करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें खिलाड़ी का प्रदर्शन देख लेंगे किस किस खिलाड़ी को लेना है। तो सबसे पहले हम ए राहुल को लेते हैं। ए राहुल जैसे कि यहाँ पे प्लस चिन्ह पे हम क्लिक कर दिए, ये तो आप, आप प्लस चिन्ह पे जैसे ही हम क्लिक किए, यहाँ पे देखिए प्लस चिन्ह पे हम कर दिए, बस ये यहाँ पे रेड आ गया। जैसे कि यहाँ पे देखिए रेड आ गया, ये विकेट कीपर एक सेलेक्ट हो चुका है। एल राहुल को लेते हैं विकेट कीपर में। उसके बाद आप लोगों को ए एन पूरन, एन पूरन को लेते हैं, जो कि आप लोगों के बीच एक बेहतरीन प्रदर्शन करता है। हाँ, उसके बाद आप लोग को बीच में क्यू डी कॉक को लेते हैं, क्यू डी कॉक को लेते हैं। और इसमें जैसे प्लस का चिन्ह दिख रहे हैं, इस पे हमको क्या करेंगे तो आप लोग देखेंगे, अभी मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। प्लस के चिन्ह पर जैसे ही हम टच किए माइनस हो गया, माइनस हो गया, माइनस हो गया। और यहाँ पे मैं बता दूँ माइनस होने के बाद जो ऑप्शन आ गया विकेट कीपर में देखिए तीन आ चुका है। अब ये तीन ले लिया हम विकेट कीपर को, अब हमको बैटर चयन करना है। यहाँ पे हम बैटर में आ गए, बैटर में देखिए आ गया रेड कलर का आ गया, अभी जीरो है तो बैटर आ गया। उसके बाद चयन क्या करना है, जैसे कि विराट कोहली हो गया, विराट कोहली को जैसे ही लेता हूँ तो यहाँ प्लस पे फिर कर दिए, माइनस हो गया। एस ड्यू प्लेसिस को लेते हैं, आर्टिकल को जैसे ही लेते हैं प्लस पे माइनस हो गया। जैसे कि मैं आप लोग को बीच दिखाने का प्रयास करता हूँ, ये प्लस माइनस में हो गया। ये आपको बैटर हम लोग यहाँ पे क्या किए, यहाँ पे हम चयन कर लिए, तीन बैटर हो गया। अब हमको ऑलराउंडर लेना है, ऑलराउंडर हम किसको किसको लेंगे यह ध्यान से देखिए। तो सबसे पहले अभी हम ऑलराउंडर पे क्लिक करते हैं और आप लोग देख सकते हैं मैं अभी ऑलराउंडर पे आ चुका हूँ। ऑलराउंडर को लिए हम जी मैक्सवेल लेंगे। जी मैक्सवेल में आपको प्लस का चिन्ह माइनस कर देंगे। उसके बाद आपको के पांडे को लेंगे, मतलब केदार पांडे को। यहाँ पे देख सकते हैं इस पर हम क्लिक किए, बस ऑलराउंडर आप लोगों के बीच यहाँ पे कहा जा रहा है कि दो ऑलराउंडर आ चुका है, बस हो गया। इसमें कुछ आपको कहीं कुछ नहीं करना है। अब आपके बीच आठ गो यहाँ पे सारा हो गया। उसके बाद चयन करना है आपको बॉलर का, तो बॉलर में चलते हैं और देखते हैं आप लोग को बॉलर के बीच। तो अभी देखिए सिंपल मैं आपको बॉलर जीरो अभी बॉलर पे आ गया हूँ और यहाँ से बॉलिंग जो करेगा उसके लिए हम चयन करेंगे। तो एम सिराज है, ढेर सारा खिलाड़ी है, आर बिश्नोई है। तो इसमें आप देखते हैं पहले एम एम सिराज को लेते हैं, आर बिश्नोई को लेते हैं और उसके बाद आप लोग को मैं बता दूं एम खान को लेते हैं। एम खान बहुत ही अच्छा खिलाड़ी हैं, इसको हम एक बार देख लेते हैं। एम खान आ गया नीचे में, इसको हम क्लिक किए। उसके बाद आपको करना क्या पड़ेगा, यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है आपको बीच, देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है कि आपको आगे बढ़ना, यहाँ पे शो कर रहा है कि आगे बढ़ना। तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने के बाद जो सिंबल आता है इसमें देखिए किस किस को यहाँ पे क्या क्या रखना पड़ेगा। तो जैसे यहाँ पे बढ़ गए हम आगे, ये पूरा टीम आपको बन चुका है, ये एक टीम बन चुका है। टीम बनने के बाद आपको वॉइस कैप्टन और कैप्टन रखना पड़ेगा। तो अभी आप लोग को मैं बता दूं किसको हम कैप्टन रखेंगे। तो जैसे कि मान के चलिए मैं विराट कोहली को वॉइस कैप्टन के रूप में करता हूं और आप लोगों के बीच जी मैक्सवेल का, जी मैक्सवेल जो एक अच्छा खिलाड़ी है इसको हम कैप्टन के रूप में ले लेते हैं। तो यहाँ पे जी मैक्सवेल यहाँ पे आ गया, इसको हम क्या करेंगे कैप्टन के रूप में हम ले लेंगे। तो कैप्टन बना दिए और वॉइस कैप्टन आपको विराट कोहली को बना दिए। इस तरह से टीम का चयन करते हुए हम लोग जैसे ही देखिए कैप्टन वाला ऑप्शन पे हम क्लिक किए, ये आपको हो गया ब्लैक कलर में और इसको हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने का प्रक्रिया यहाँ पे सेव, जैसे सेव बटन पाता है सेव करते हैं। तो जैसे कि मैं देखिए यहाँ पे आप लोग को टीम लगा चुका हूँ और टीम अगर आप भी चाहते हैं लगाने के लिए तो इस तरह से आप टीम लगा सकते हैं। कौन खिलाड़ी खेलेगा कौन खिलाड़ी नहीं खेलेगा इसमें कि देख रहे हैं जो खिलाड़ी खेल रहा है उसमें आप लोग को यहाँ पे देखिए कुछ प्लस का चिन्ह आता होगा और जिसमें हम टिक मारे माइनस का चिन्ह आ रहा है। लेकिन मैं बता दूं इसमें जैसे कि प्लस का चिन्ह मारे हुए हैं, यह खिलाड़ी अभी खेल रहा है। जैसे ही आपको सात बजेगा, सात बज के दस मिनट होगा तो वह खिलाड़ी नहीं खेलेगा, तो उसके लिए यहाँ पे बिंदा का चिन्ह रहेगा। इस बिंदा का चिन्ह जो रहेगा तो इस पर आपको क्लिक करके फिर क्या इस तरह से बिंदा का चिन्ह रहेगा।
इस तरह से बिंदा का चिन्ह रहेगा, इसको क्या करना है, क्लिक करके फिर आप इसे चेंज कर सकते हैं। शायद I hope अगर यह वीडियो आप लोग को अच्छा लगा, dream11 का टीम कैसे लगाए, टीम कैसे चेंज करें, तो education job update YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फेसबुक पे आप लोग फॉलो कर लीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।